क्या रहा आज? क्या आज आज राम प्रतिस्थापित हो गए, उनकी pran pratishtha हो गई, लेकिन बहुत सारे विपक्षी लोग हैं अभी भी राम को कल्पनीय मानते
देखिए, मैं मानता हूं कि वो लोग दुर्भाग्यशाली हैं। इससे ज़्यादा अद्भुत लम्हा नहीं हो सकता था जब रामलला की प्रतिमा को जब आप सामने से देखें, यकीनन वो भावुक क्षण भी है, गला भर आया। सदियों से जो सपना हम लोगों ने देखा था, आज वो सपना पूरा हो रहा है। सौभाग्यशाली मानता हूं कि इस क्षण का साक्षी बनने का मुझे मौका मिला। पर जो लोग इस पे भी राजनीति कर रहे हैं, बस इतना विनम्र आग्रह है कि आप भाजपा से लड़ें, प्रधानमंत्री मोदी से डट कर आप लड़ें, पर भगवान राम से इस लड़ाई को ना रखें। भगवान राम से ये बैर नहीं होना चाहिए।
हैं। आज से राम राज की स्थापना हो गई।
बिल्कुल, मैं मानता हूं जितना खूबसूरत, जितना दिव्य आज का दृश्य था, रामराज होगा तो ऐसा ही होगा।
विपक्ष के तमाम उन लोगों को क्या क्या सलाह देंगे जो लगातार राम मंदिर का विरोध कर रहे थे या राम का विरोध कर रहे थे?
वही मैंने कहा कि आप एक व्यक्ति का विरोध करते करते आप पूरे सनातन धर्म का विरोध करने लग गए। इंडिया अलायंस के लोगों को आप देखिए, कोई इसको मलेरिया बीमारी की तरह समाप्त करना चाहता है, कोई रामचरितमानस पर सवाल उठाता है, कोई भगवान राम के अस्तित्व पर लड़ाई पर सवाल उठाता है। आगरा बस इतना ही है कि डट कर लड़िए एनडीए गठबंधन से, पर भगवान राम से आप कोई लड़ाई मत रखिए।
चिराग हमारे साथ बात करने के लिए चिराग पासवान थे जो साफ तौर पर कह रहे हैं आप प्रधानमंत्री से लड़िए, भारतीय जनता पार्टी से लड़िए, लेकिन राम से मत लड़िए, राम को अकल्पनीय मत कहिए। यही सलाह दी है विपक्ष के तमाम उन लोगों को जो लगातार राम को लेकर तरह तरह के बयान दे रहे थे, सनातन को लेकर बयान दे रहे थे। किरण मनोज त्रिपाठी के साथ नीरज पांडे, ABP news, Ayodhya.